Hi guys, मैं हूँ सुरभि और मेरे channel पे आपका स्वागत है। आज हम बनाए हैं बहुत ही टेस्टी gobhi ke paratha. तो चलिए अपनी recipe स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले अगर आपने मेरे channel पर नए हैं तो जल्दी से मेरे channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको ये मेरे पराठे कैसे लगे। तो चलिए अपनी जल्दी से recipe स्टार्ट कर लेते हैं कि इसके लिए मैंने क्या-क्या सामान लिया है।
ये मैंने गेहूँ का आटा लिया है। ये नॉर्मली जो हम गेहूँ के पराठे बनाते हैं उसके एक बड़े बाउल में लेके हम इसको मार लेंगे आटे को, जैसे कि हम नॉर्मली पराठे बनाते हैं उसी तरह से। मैं इसमें हाफ स्पून नमक डाला है स्वाद अनुसार। नमक डालने के बाद मैं थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करूँगी इसमें, जिससे अच्छे से अपना जो आटा है हम अच्छे से गूंद लेंगे इसको। एकदम सॉफ्ट भी नहीं बनाएंगे, नॉर्मली हम रखेंगे इसको। थोड़ा-थोड़ा करके पानी डाल के अच्छे से इसे गूंद लेंगे। आप इसमें अगर थोड़ा एक चम्मच घी भी डालें तो भी अच्छे बन जाते हैं, वो पराठे मेरे सॉफ्ट हो जाएंगे जब आप उसमें घी डालेंगे तो। हमने कुछ नहीं डाला है, मैंने मेरे को खस्ता बनानी है थोड़े से, इसलिए देखिए अब ये थोड़े से हो गया है। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके मैं इसको रेस्ट करने के लिए पंद्रह मिनट के लिए रख दूँगी, जिससे कि मेरा आटा अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा और जिससे कि हम इसका पराठा बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा बन जाएगा। इसके लिए मैंने गोभी लिया है। मैंने गोभी को पहले अच्छे से वॉश कर लिया था। इसके मैंने फूल निकाले हैं। क्या गोभी में कभी-कभी कीड़े भी आते हैं, तो इससे इस तरह से हम गोभी को देख लेंगे तो और इसको एक बार फिर से अच्छे से वॉश कर लेंगे। तो ये देखिए साइड से ये डंडी है, इसको भी हम निकाल लेंगे। तो इससे गोभी बिल्कुल हमारा एक्चुअली कोरोना भी चल रहा है तो गोभी भी कोई भी सब्जी हो आप पहले अच्छे से वॉश करें तो ज़्यादा अच्छा रहता है, कोई भी सब्जी हम लेते समय। तो ये देखिए मैंने अच्छे से वॉश कर लिया इसको। दोबारा वॉश करने के बाद, बाद हम इसको ये देखिए मैं एक बड़ा बॉल लिया है, तो मैं ग्रेटर की सहायता से इसे अच्छे से ग्रेट कर लूँगी। गोभी को मैंने महीन वाला लिया है, जिससे मैं जब मैं इसकी स्टफिंग भरूँ तो ये मेरे पराठे फटे ना, एकदम अच्छे से बन जाएं। बहुत महीन वाला छोटा वाला लिया है मैंने, आप कोई भी साइज़ ले सकते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल आ, हम इसको भूंज के भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने इसे भूंजा नहीं है। तो ये देखिए ये गोभी की जो पानी था इसको मैं हाथों हाथ से दबा के अच्छे से इसका पानी निकाल लूँगी गोभी का, जिससे कि जब हम पराठे की स्टफिंग भरें तो हमारे पराठे गीला नहीं हो। तो अच्छी तरह पूरे गोभी को ये देखिए इस तरह से दोनों हाथों से दबा के इसका पानी अच्छे से निकल जाता है गोभी का। जैसे कि हम मूली का कस के बनाते हैं उसी तरह से हमने गोभी को भी तो अब देखिए बिल्कुल हमारा पानी बिल्कुल फैला सा गोभी हो गया है। इसमें मैंने हाफ़ स्पून स्वाद अनुसार नमक डाला है और ये मैंने थोड़ा सा तीखा करने के लिए लाल मिर्च हाफ़ स्पून लिए हैं और ये मैंने धनिया पाउडर लिया है हाफ़ स्पून। और इसमें मैंने हाफ़ स्पून बनाया है सौंफ, पिसी हुई सौंफ डाली है। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है सौंफ डालने से। और फ्रेश हरा धनिया। और और भी तीखा स्पाइसी बनाने के लिए मैंने इसमें हाफ़ हरी मिर्च तीखी वाली डाली है। तो मेरे ये पराठा एकदम खस्ता से बनेंगे ही और स्पाइसी भी बिल्कुल हो जाएँगे। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से हमने मसाले मिला के हम अच्छे से इसको मिला लेते हैं, जिससे कि हमारे मसाले गोभी में अच्छे से मिक्स हो जाएँ। तो ये देखिए हमारे बिल्कुल अच्छे से मसाले अच्छे से मैश हो गए हैं। एक कलरफुल तो हो ही गई गोभी और तो मैं अपना आटा देख लेती हूँ। तो ये देखिए आटा भी हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसका पराठे की तरह इसको बना लेंगे। तो ये देखिए पेड़े के तोड़ के ये बिल्कुल थोड़ा छोटा लग रहा था, बड़ा सा थोड़ा सा ले लेंगे जिससे कि स्टफिंग हमारी फटे ना। तो ये देखिए इस तरह से पेड़ा बना के और जो हमारा आटा है एक्स्ट्रा उससे हम बना के तो अच्छा सा हम खस्ता सा पराठा इसे गोल बेलूँगी मैं घुमाते हुए। तो ये, ये हमारा तैयार। अब इसमें मैं स्टफिंग भरूँगी अपनी। मैंने स्टफिंग को पहले कहा था मैं फ्राई नहीं किया है, मैं इसको जल्दी भरूँगी क्योंकि इससे पानी क्या पानी सोख लेता है ये पानी, इसलिए तो इसको थोड़ी सी स्टफिंग भर के और अच्छे से छोटा सा पराठा बना के हमने अब उसको अच्छे से दबा लेते हैं जिससे कि हमारी स्टफिंग बाहर ना निकले। अब हम इसको अच्छे से बेल लेंगे, थोड़ा सा गोल सॉफ्ट हाथों से करके बेलेंगे क्योंकि हमारा पराठा फटे ना। तो ये सॉफ्ट हाथों से करके इसे मैं गोल गोल बेलूँगी। ये इसको हमने खस्ता पराठा बनाया है, जैसे कि हम बाहर ढाबे पे खाते हैं। आपने सुना होगा राम बाबू के पराठे तो एकदम खस्ता से तो होते ही हैं और घी अच्छे से लगा के तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अगर सब्जी ना हो तो बिना सब्जी के ये gobhi ke paratha भी बहुत ही टेस्टी लगते हैं, रायते से या चटनी से। तो ये देखिए हमने एक, अब हम इसको सेक लेंगे पराठे को। थोड़ा सा घी लगा के मैंने इसको, मैंने तवा पहले से ही गर्म करने रख दिया था। इसको मैं लोहे के तवे पे बनाऊंगी।
एकदम खस्ता सा घी डाल के, देखिए थोड़ा सा और घी डाल के एकदम खस्ता पराठा हो जाएगा हमारा तैयार। टेस्टी तो है, तीखापन तो चटपटा तो है ही, क्योंकि हमने इसमें मिर्ची डाली है तो एकदम चटपटा तो आ ही जाएगा हमारा पराठा। थोड़ा सा घी लगा के और जैसे हम बाहर राम बाबू के पराठे या हमने एक्स्ट्रा पराठे खाए हैं तो कितने अच्छे घी लगा होता है, कहते हैं एक्स्ट्रा घी लगा देना, सूखे ना लगे पराठे। कभी कभी ऑयली अच्छा लगता है। तो ये इस तरह से थोड़ा सा अच्छा से घी लगा के पराठे को एकदम लाल सेक के, इसे मैंने ज़्यादा तेज़ पे नहीं सिखा है क्योंकि ये मेरे गोभी था वो भी अच्छे से सिक जाएगा। तो ये देखिए दोनों दबाते हुए मैंने अच्छे से इसको एकदम गुलाबी की तरह सेक लिया है पराठे को दोनों तरफ से। तो ये देखिए हमारा देखने में तो खूबसूरत लग रहा है पराठा, और यकीन मानिए खाने में भी बहुत ही तीखा, स्पाइसी और बहुत ही टेस्टी है ये। बिल्कुल तैयार है हमारा पराठा। अब हम इसको एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। तो चलिए इसको हम एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं। उसके बाद आप किससे खाएंगे, ये देखिए मैंने दही लिया है। दही में थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी काली मिर्च डालूँगी, नमक स्वाद अनुसार और काली मिर्च। ये मैंने चटनी ली है, ये देखिए चटनी है हमारे पास, तीखी चटनी। मैंने इसमें नमक भी डाल लिया है। अब नमक, थोड़ी सी काली मिर्च, तो ये तीखापन और अच्छा टेस्ट आ गया हमारा। सारे फ्लेवर मिल गए हमें, हरी मिर्च, लाल मिर्च और काली मिर्च। तो ये देखिए बिल्कुल। और मेरे पास ये है मसाले वाली मिर्च, तो ये मेरे पास सारी मिर्च हो गई, एकदम चटपटा पराठा हमारा तैयार है। देखिए एकदम खस्ता भी बना है, बिल्कुल मुलायम नहीं है, एकदम खस्ता पराठा हमारा गोभी का, बहुत ही टेस्टी। अगर आपको मेरी ये recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और मेरी वीडियो अंत तक देखने के लिए थैंक यू।